दोस्तों, अमूमन लोग यही सोचते हैं कि अगर बिल्ली रास्ता काट जाए तो ये बहुत बड़ा अपशगुन होता है। इस धारणा के कारण बहुत से लोग बिल्ली के रास्ता काटने पर उस समय उस रास्ते को बदल कर जाते हैं, तो वहीं कुछ लोग बिल्ली के रास्ता काटने पर कुछ देर वहीं इंतज़ार करते हैं, या कुछ लोग ये सोचते हैं कि कोई और आके उनसे पहले उस रास्ते को पार करे, इससे अपशगुन समाप्त हो जाता है। तो आज हम आपको इस वीडियो में यही बताने जा रहे हैं कि क्या वाकई billi ka rasta katna अशुभ होता है या फिर शुभ, या किस स्थिति में billi ka rasta katna अशुभ होता है, या ऐसी कौन सी स्थिति है जब बिल्ली शुभ संकेत देती है। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, मान्यता है कि कुत्ते की तरह बिल्ली की भी छठी इंद्री काफ़ी विकसित होती है, इसीलिए ये भविष्य में होने वाली घटनाओं को पहले ही जान लेती हैं। आपको बता दें कि billi ka rasta katna तभी अशुभ माना जाता है जब जब बिल्ली बाईं ओर से रास्ता काटते हुए दाईं ओर जाए। बाकी अन्य स्थिति में billi ka rasta katna अशुभ नहीं माना जाता। दोस्तों, तंत्र विज्ञान में बिल्ली को बहुत ही महत्वपूर्ण जीव माना गया है। माना जाता है कि बिल्ली अगर घर में आकर रोने लगे तो कोई अनहोनी घटना हो सकती है। इसके अलावा बिल्लियों का आपस में लड़ना धन हानि का संकेत देता है या घर में क्लेश होने का संकेत देता है। दोस्तों, ऐसी मान्यता है कि दीपावली की रात में यदि घर में बिल्ली आ जाए तो ये बहुत ही शुभ शगुन होता है। इससे घर में लक्ष्मी जी का आगमन होता है और साल भर धन की कमी नहीं रहती। आपका घर सदैव धन धान्य से भरा रहता है। दोस्तों, बिल्ली घर में बच्चे को जन्म देती है तो इसे भी अच्छा माना जाता है। दोस्तों, यदि आप किसी शुभ कार्य से कहीं जा रहे हों और बिल्ली मुंह में मांस का टुकड़ा लिए हुए दिख जाए तो ईश्वर का धन्यवाद करना चाहिए। इसका संकेत है कि आप जिस भी काम से जा रहे हैं वह अवश्य ही सफल होगा। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र में बिल्ली को राहु की सवारी कहा गया है। जिनकी कुंडली में राहु शुभ नहीं है उन्हें राहु के अशुभ प्रभाव से बचने के लिए बिल्ली पालना चाहिए।
दोस्तों, यदि आप सोए हुए हों और बिल्ली आकर सिर चाटने लगे तो सरकारी मामलों में फंस जाने का संकेत होता है और बिल्ली का पैर चाटना निकट भविष्य में बीमारी होने का संकेत होता है। इसके अलावा यदि बिल्ली आपके ऊपर से कूद कर चली जाए तो इसका मतलब है कि आपको काफ़ी तकलीफ सहनी पड़ेगी। तो दोस्तों, ये थे बिल्ली से जुड़े शुभ अशुभ संकेत। वीडियो पसंद आए तो कमेंट में जय माँ लक्ष्मी या जय माता दी जरूर लिखें। वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।